नमस्कार जोहार, मैं विवेक कुमार और आप देख रहे हैं Web Samachar 24x7। आपको बता दें कि मधुपुर उपचुनाव 2021 का नतीजा जो है वो आ चुका है। हफीजुल हसन जी जो कि jharkhand सरकार में मंत्री है, 5000 के मार्जिन से जो है वो उन्होंने मधुपुर उपचुनाव 2021 को जीत लिया है। बड़ी खबर जो है वो ये निकल के सामने आई है। jharkhand की जनता की नज़र जो है वो पड़ी पड़ी हुई थी मधुपुर पे और सभी jharkhand के लोग जो है वो लगातार मधुपुर पे जो है वो निगाहें टिकाए हुए थे, क्योंकि एक बड़ा राजनीतिक संकेत जो है वो jharkhand को मिलने वाला था मधुपुर से। आपको बता दें कि मधुपुर का चुनाव जो है वो इसलिए इंपॉर्टेंट माना जा रहा था क्योंकि 2019 विधानसभा के चुनाव के बाद जब BJP जो है वो हारी थी जेएमएम गठबंधन से, जेएमएम महागठबंधन से, उसके बाद से jharkhand में जो है वो दो उपचुनाव हो चुके थे, बेरमो के और दुमका के। दोनों उपचुनाव में जो है वो जेएमएम महागठबंधन जो है वो जीत चुकी थी और इस मधुपुर चुनाव पे जो है वो सभी की नजर टिकी हुई थी। कहा यह जा रहा था कि अगर BJP जो है वो जीतती है तो BJP में जो है वो आत्मविश्वास वापस आएगा और अगर जेएमएम जीतती है तो कहीं से भी कहना जो है वो ये गलत नहीं होगा कि माननीय मुख्यमंत्री hemant सोरेन जी का चेहरा जो है वो jharkhand में चल रहा है, जेएमएम का विजय रथ जो है वो jharkhand में चल रहा है। अब क्योंकि नतीजे जो है वो आ चुके हैं, हम भी लगातार जो है वो ग्राउंड रिपोर्टिंग के माध्यम से आपको जो है वो पहले ही हमने अवगत करवा दिया था कि ये सब चीजें जो है वो होने वाली है और आपने देखा होगा कि जैसा हमने कहा था नतीजे जो है वो वैसे ही के वैसे आए, क्योंकि हमने जो है वो स्टडी करके सब बात कही थी। हमने जो है वो ग्राउंड रिपोर्ट के साथ ही साथ वहां के राजनीतिक हालात और वहां पे जो आ, कहे तो करंट हालात चल रहे थे पूरे चुनाव के, उसका भी स्टडी करके हमने जो है वो आपके लिए हम विश्लेषण लेके आए थे और वो विश्लेषण जो है वो सटीक साबित हुआ है। jharkhand के मंत्री, jharkhand सरकार के मंत्री हफीजुल हसन जी जो है वो चुनाव जीत चुके हैं। मधुपुर का उपचुनाव उपचुनाव जो हुआ उसको आसानी से कहें तो जीत चुके हैं jharkhand सरकार के मंत्री हफीजुल हसन जी। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आखिर गंगा नारायण सिंह जी जो कि BJP के उम्मीदवार थे वो चुनाव क्यों हार गए। इसके पहले वीडियो में हमने चर्चा की थी कि हफीजुल हसन जी जो है वो चुनाव कैसे जीत गए, क्यों वो चुनाव जीत गए। इस वीडियो में हम चर्चा करने वाले हैं आखिर क्या वो कारण थे जिस वजह से जो है वो गंगा नारायण सिंह जी जो है वो चुनाव हार गए। BJP के लिए जो है वो एक बड़ा मंथन करने वाला समय आ गया है। अब BJP को जो है वो सोच विचार करना पड़ेगा, इसलिए सोच विचार करना पड़ेगा क्योंकि तीन तीन उपचुनाव में जो है वो BJP लगातार हारी है और मंथन के अलावा, चिंतन के अलावा जो है अब BJP के पास करने के लिए कुछ बचा नहीं है। और ये बहुत जरूरी है अब BJP के लिए कि एक राष्ट्रीय पार्टी होने के नाते अगर jharkhand में जो जब उनकी बहुमत की सरकार पहले चल रही थी, उसके बाद अचानक ऐसा हो जाता है कि 2019 में जो है वो सरकार गिर जाती है और उसके बाद जो है वो जेएमएम महागठबंधन की सरकार यहाँ बनती है। उसके बाद भी BJP जो है वो नहीं संभाल पा रही है खुद को। तीन तीन उपचुनाव होते हैं और तीनों उपचुनाव में जो है वो BJP हार जाती है। हम आपको कारण बताते हैं कि क्या मुख्य कारण जो है वो बने हैं। सबसे पहले तो बात यह है कि गंग गंगा नारायण सिंह जी जो कि आजसू में थे, उनको जो है वो BJP में लाया गया, लेकिन BJP में लाए जाने के पहले जो है वो कहे तो मधुपुर के BJP कार्यकर्ताओं से, मधुपुर के BJP कैडर से जो है इस बारे में चर्चा नहीं की गई। अगर चर्चा की गई होती तो बहुत सारे कार्यकर्ता जो है जिन्होंने जो पार्टी छोड़ी चुनाव के समय, वो लोग जो है वो नहीं छोड़ते। सबसे बड़ी बात कि राज परिवार जी को जो है वो BJP ने अपने विश्वास में नहीं लिया और इस वजह से राज परिवार जी जो है वो इस चुनाव से दूर ही दिखे। खासा प्रभाव माना जाता है ब्राह्मण वोटरों में राज परिवार जी का मधुपुर में, और ये भी कहा जाने लगा कि राज परिवार जी को टिकट नहीं मिलने से ब्राह्मण वोटर जो है वो नाराज दिख सकते हैं मधुपुर में। और जो कैडर, जो कोई पुराने कैडर है BJP के मधुपुर में, वो भी जो है वो इस चुनाव में ज़्यादा एक्टिव नहीं दिखाई दिए। आपको बता दें कि राज परिवार जी का ही गढ़ा हुआ जो है वो BJP का सारा संगठन है मधुपुर का, और ये चीज़ें जो है वो BJP को पहले से पता थी, BJP के प्रदेश नेतृत्व को इस बारे में सब चीज़ जो है वो पता थी, लेकिन आखिर ये BJP ने क्या सोच के किया। और ये भी देखा गया कि बाबूलाल मरांडी जी जो कि झारखंड के पूर्व मुख्यमंत्री हैं, लगातार वो कैंपिंग कर रहे थे, लगातार गांव-गांव घूम रहे थे मधुपुर में, और काफी समय जो है वो उन्होंने दिया। और काफी कहे तो हम लोग तो ये नहीं कहना चाहेंगे, और ये चीज अगर हम कहते हैं तो ये दूसरी बात हो जाएगी, लेकिन बहुत सारी चीजें जो हुई जिसको कैमरा पे जो है वो नहीं कहा जा सकता है, इसलिए जो है वो हम कैमरा पे उन चीजों को जो है वो नहीं कहेंगे। लेकिन बाबूलाल मरांडी जी के बारे में हम ये कहना चाहेंगे कि आखिर जब उन्होंने इतने महीने लगाए, इतने पसीने बहाए, आखिर BJP के जो है वो फेस हैं, आखिर BJP विधायक दल के नेता है, तो आखिर उनके फेस पे जो है वो मधुपुर का चुनाव BJP काहे नहीं जीत पाई, ये भी एक बड़ा सवाल है। जब बाबूलाल मरांडी जी खुद ही पूरा चुनाव को जो है वो हैंडल कर रहे थे, वो खुद पहुंच के गांव-गांव घूम रहे थे, तो आखिर क्या ये चुनाव जो है ये संकेत नहीं देता है कि झारखंड जो है वो अब बाबूलाल मरांडी जी को भूल चुका है? बाबूलाल मरांडी जी जो है वो झारखंड के लिए अब भूले बिसरे गीत हो चुके हैं, क्योंकि आखिर इतना ज्यादा कैंपिंग करने का क्या फायदा हुआ, इतना ज्यादा गांव-गांव घूमने का क्या फायदा हुआ? क्या BJP के पास कैडरों की कमी हो गई थी कि BJP को जो है वो गांव-गांव में जाना पड़ा इतना अंदर तक? खुद बाबूलाल मरांडी जी जो है वो लगातार मधुपुर में जो है वो कैंपिंग कर रहे थे, उन्होंने जो है वो मधुपुर का कोई कोना नहीं छोड़ा। और जेएमएम के तरफ से भी कैंपिंग की जा रही थी, हम नहीं कहेंगे कि जेएमएम की तरफ से प्रचार नहीं किया जा रहा था, बहुत बहुत प्रचार किया जा रहा था। और BJP के तरफ से भी, BJP के भी सभी कैडर उतरे थे, BJP के भी सभी विधायक उतरे हुए थे, जेएमएम के भी सभी मंत्री उतरे हुए थे, जेएमएम के भी सभी विधायक उतरे हुए थे, खुद माननीय मुख्यमंत्री hemant सोरेन जी भी जो है वो कैंप कर रहे थे मधुपुर में।
लेकिन नतीजे ये आएंगे ये किसी ने भी सोचा नहीं था। लेकिन हम जो है वो लगातार कह रहे थे अपने दर्शकों से कि नतीजे जो है वो यही होने वाले हैं, क्योंकि हमने जो है वो पूरी स्टडी करके हमने जो भी अपना विश्लेषण बनाया था, जो भी हम खबरें डाल रहे थे, हम जो है वो पूरा स्टडी करके डाल रहे थे, इसलिए हमारा विश्लेषण जो है वो सटीक साबित हुआ और वहां से जो है वो जेएमएम के प्रत्याशी हफीजुल हसन जी चुनाव जीते। तो अब ये बड़ा सवाल निकल के सामने आता है कि तीन तीन उपचुनाव होते हैं और तीनों उपचुनाव में BJP हार जाती है, तो आखिर BJP के संगठन में हो क्या रहा है? क्या BJP जो है वो अब हारने के लिए चुनाव लड़ेगी jharkhand में? ये भी एक बड़ा विचार है। आखिर जब BJP मुद्दे उठाती है, आखिर जब इतने सारे मुद्दों की बात करती है BJP, तो फिर उसको जो है वो सामने जनता के सामने एक्सेप्ट क्यों नहीं करवाने पाती है? क्या जनता जो है वो अब, अब BJP को जो है वो jharkhand में भूला बिसरा गीत समझने लगी है, या BJP के पास कोई ऐसा चेहरा ही नहीं है जिस चेहरा पे जो है वो jharkhand की जनता विश्वास करने पाए, जो चेहरा जो है वो jharkhand की जनता के लिए एक विश्वास का पात्र बने, ऐसा कोई चेहरा ही BJP के पास नहीं है। ये भी हो सकता है क्योंकि चेहरे पे ही वोट दिया जाता है, ये भी एक बड़ा विषय है। और कहे तो जो लीडर होता है उसके चेहरे पे ही वोट मिलता है, और जब लगातार जो है वो हार पे हार मिलते जाता है तो ये भी हम कह सकते हैं कि जनता जो है वो लीडर के चेहरे को एक्सेप्ट नहीं कर रही है। तो बड़ा अभाव जो है वो BJP में दिख रहा है कि BJP में जो है वो चेहरे की कमी दिख रही है। कोई ऐसा चेहरा BJP के पास नहीं है जिस चेहरे को कोई नया चेहरा नहीं है, जिस चेहरे को जो है वो jharkhand की जनता अपना सीना चौड़ा करके एक्सेप्ट करे और कहे कि ये पर्सन जो है, ये नेता जो है वो हमारे लिए चेंज करने के लिए आया है, बदलाव करने के लिए आया है। और यही सब वजह है जो कि गंगा नारायण सिंह जी के हारने की वजह बनी। एक तो BJP के पास जो है वो jharkhand में वैसा फेस नहीं है कि BJP ये कह सके कि हाँ हम बदलाव लाएंगे, हाँ हम चेंजेस लाएंगे, जिस पे जनता जो है वो फिर से विश्वास कर सके, क्योंकि जनता जो है वो नया ही कैंडिडेट पे विश्वास करती है। कोई जिसकी जिसके शासन सत्ता को जनता ने देख लिया है और उसके बाद आप सोचेंगे दस साल बाद ही उसके शासन सत्ता को जनता फिर देखेगी, तो जनता ने तो वो देख लिया है, जनता उसको फिर क्यों देखेगी? ये भी एक बड़ा सवाल है। और ख़ास तौर पे बात यह है कि कहीं ना कहीं सभी लोगों से जो है वो मेल जोल बना के चलना जो है वो एक बड़ा बात होता है एक चुनाव में जीतने के लिए। चाहे किसी से भी बात करें, चाहे वो आम हो या खास हो, सबसे जो है वो मेल जोल, सबसे जो है वो अच्छा रिश्ता बनाना पड़ता है, तभी जो है वो एक चुनाव भी जीता जाता है। और यहाँ BJP के द्वारा ये देखा गया कि BJP जो है वो अपने कैडरों के बारे में ही नहीं सोच रही थी, अपने उन कार्यकर्ताओं के बारे में ही नहीं सोच रही थी जिन कार्यकर्ताओं ने मधुपुर में BJP को खड़ा किया, वहां BJP को खड़ा किया जहां पे जो है वो जेएमएम का गढ़ माना जाता है, और अपने कार्यकर्ताओं को ही जो है वो हाशिए पे डाल दिया BJP ने। इस वजह से जो है वो बहुत सारे कार्यकर्ता छोड़ के भी जाने लगे और बहुत सारे कार्यकर्ताओं को जो है वो निष्कासित भी कर दिया गया। और जब कार्यकर्ताओं की कमी होने लगी तो फिर नेताओं को जो है वो गांव-गांव घूमना ही पड़ेगा, नए नए कैडर जो है वो खड़े करने ही पड़ेंगे। और यही काम जो है वो BJP करते रह गई इस चुनाव में। और देखते ही देखते जेएमएम ने जो है वो BJP का सुपड़ा साफ कर दिया और jharkhand में तीन उपचुनाव हुए और तीनों उपचुनाव में क्लीन स्वीप करते हुए माननीय मुख्यमंत्री hemant सोरेन जी के चेहरे के साथ जेएमएम ने जो है वो एक विशाल विजय जुलूस जो है, एक विशाल विजय रथ जो है वो निकाला है। और बात करें तो हार की वजह की, तो हार के बहुत सारे वजह है। सबसे बड़ा वजह जो है ये निकल के सामने आ रहा है। अब जो जीत का वजह है हफीजुल हसन जी का, वही हार का वजह है गंगा नारायण सिंह जी का। लेकिन बहुत सारी कमियां हैं, बहुत सारी कमियां, संगठन जो संगठन में कमियां देखने के लिए मिली वो तो एक असलियत है कि आखिर BJP का संगठन, BJP की ताकत jharkhand में कहां जा रही है, ये भी एक सोचने वाला विषय है कि आखिर जो BJP का नेतृत्व है jharkhand में वो मेल जोल बनाने का काम क्यों नहीं करने पा रहा है। क्या BJP जो है वो कुछ ही लोगों के बीच में सिमट के रह गई है? क्या BJP जो है वो अब कुछ ही लोगों और कुछ ही क्या कहा जाए, कुछ ही मतलब आ, आ, सोर्सेस किससे रह गई है? BJP जो है वो आप वो, वो BJP नहीं रही है जिसको पूरे भारत में जाना जाता है। jharkhand में BJP का वो धार नहीं रहा है। क्या BJP के पास जो है वो अब चेहरे नहीं है जिस पे जो है वो jharkhand की जनता विश्वास कर सके? ये सब बड़ा सवाल जो है वो इस चुनाव के बाद से निकला है। और हारने की सबसे बड़ा बड़ी वजह ये भी कहा जा सकता है कि जैसा कि आपको पता है कि मधुपुर का जो क्षेत्र है वहाँ पे 40 परसेंट आबादी जो है वो मुस्लिमों की है और 60 परसेंट आबादी में जो है वो हिंदू भी है और अन्य रिलीजन के लोग भी है। और ये देखा गया क्योंकि हफीजुल हसन जी इकलौते मुस्लिम प्रत्याशी थे, तो कहीं से भी ये नहीं कहा जा सकता है कि मुस्लिमों का एक तरफा वोट जो है वो हफीजुल हसन जी को नहीं मिला होगा। सीधे तौर पे उनको जो है वो एक तरफा वोट मिला होगा। और इधर बात करें गंगा नारायण सिंह जी की, तो इधर गंगा नारायण सिंह जी के तरफ और भी जितने भी निर्दलीय प्रत्याशी थे सभी जो है वो हिंदू प्रत्याशी थे। तो कहीं ना कहीं जो है वो उन्होंने कुछ हिंदू वोट जो है वो काटा ही है और वो हिंदू वोट जो है वो अगर सबका वोट मिला दिया जाए, छः प्रत्याशी जो है वो चुनाव में थे और इन दोनों को छोड़ दिया जाए तो बाकी जो चार निर्दलीय बचे उनका वोट अगर मिला दिया जाए तो ये एक डिफरेंस जो है वो पैदा करता है और ये एक डिफरेंस जो है वो दिखाता है। ये भी एक बड़ा कारण रहा कहे तो मधुपुर में BJP के हार के बारे में। और BJP हारी है, BJP लगातार तीसरी बार हारी है। अब BJP के लिए ज़रूरत है कि BJP सोच विचार करे, BJP जो है वो सभी से मेल जोल बना के चले, BJP जो है वो सबका इज्जत करे। जैसा BJP कहती है कि सबका साथ और सबका विकास करेंगे, तो आपको सबका मान और सबका सम्मान का भी ध्यान देना पड़ेगा, तभी जो है वो आपके कार्यकर्ता, आपके कैडर जो है वो आपके साथ बने रहेंगे।
आपके लोग जो है वो आपके साथ बने रहेंगे। अगर आप अपने पार्टी को जो है वो अगर सीमित लोगों तक ही और सिर्फ चुनाव के दृष्टिकोण से ही देख के फैसले लेंगे तो फिर पार्टी और संगठन कहाँ जाएगा, ये भी सोचने वाला विषय है। क्योंकि तीन चुनाव जो है और तीन चुनाव में लगातार हार हो जाना ये कोई छोटा बात नहीं है। यही सब वजह है जिस कारण से गंगा नारायण सिंह जी को जो है वो हार का मुंह देखना पड़ा। और कहे तो राजनीति ये इशारा कर रही थी, वहाँ की जो ज़मीनी राजनीति है, ज़मीनी हालात है, वो पहले ही इशारा कर रहे थे कि हफीजुल हसन जी जो है वो वहाँ से चुनाव जीत रहे थे और यही चीज़ें जो है वो ज़मीनी हकीकत बयां कर रही थी। इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको पूरा कंटेंट पसंद आया हो तो लाइक करना मत भूलिएगा। आप अपने विचार जो है वो कमेंट बॉक्स में डाल सकते हैं, साथ ही सभी तक पहुंचे इसलिए शेयर करना मत भूलिएगा। मिलते हैं आपसे नए वीडियो में नए खबरों के साथ, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया। अभी तक भी आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसी तरह के वीडियोज को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। नीचे लाल कलर का एक बटन होगा, उस बटन को क्लिक कर दीजिए और बगल में एक बेल आइकन भी होगा, उस बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए, तो जो भी नए वीडियोज आएंगे इस चैनल पर उसका नोटिफिकेशन आपके पास चला जाएगा। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।